मदूर अवाज के मालिक गाएक आतिफ असलम की पूरी दुनिया ही दिवानी है उनकी गाएक की और शक्षियत की वजह से आतिफ असलम ने बॉलिवूड में बहुत सारी मूवीज में बैक्गराण गाने गाए है जिन्ने दरशकों द्वारा बहुत पसंद किया गया है आतिफ पाकिस्तानी पंजाब के पंजाबी मुस्लिम परिवार में जन्मे बहुत ही सुरीले गाएक है पंजाब में ही उन्होंने अपनी स्कूली तालीम ले ले के बाद संगीत की शिक्षा भी वहीं से हासल की बच्पन से ही आतिफ काफी मेहनती लड़के थे और उन्हें संगीत सुनने का बहुत शौंक था जिस कारण उन्हें इस फिल्ड की तरब जुकाव हुआ उनके उस्ताद बताते हैं के संगीत सीखते समय आतिफ बहुत ज्यादा मेनत करते थे और उसी का फलो ने अपने केरियर में मिला साल 2013 में आतिफ असलम ने पाकिस्तान के लहौर की रहने वाली सारा नाम की लड़की से शादी कर ली आतिफ और सारा का रिष्टा बहुत ज्यादा अच्छा है दोनों एक दूसरे की सला के बिना कोई भी काम नहीं करते सारा की खूबसूरती देखकर लगता है जैसे कि वो भी किसी मौरल एजनसी के लिए असानी से काम कर सकती है आतिफ असलम ने भी अपनी पतनी को जिन्दगी जीने की पूरी अजादी दी है यहां तक कि वो उन्हें वेस्टरन ड्रेसिस पहने से भी मना नहीं करते आतिफ असलम की फैन फालिंग भारत में पाकिस्तान से भी ज्यादा है इसलिए बॉलिवीड प्रेडियोसर्स उन्हें अपनी मुवीज में गाने के लिए कहते हैं आतिफ की फैन फालिंग में सबसे ज्यादा संख्या लड़कियों की है आतिफ की अदाओं पर लड़कियों बहुत ज्यादा होती है लेकिन आतिफ की पतनी सारा भी उनसे कम नहीं है उनकी अदाइं देखकर आप भी हरान हो जाएंगे आतिफ खुद बहुत बार अपनी इंटर्वी में अपनी बीवी की खुबसूरती की प्रशंसा कर चुके हैं अगर आपको ये वीडियो अची लगी तो प्लीज से लाइक करें और शेयर करें दुनिया बर की वाइरल बात जानने के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें